आगामी विधान सभा चुनाव को लेकर जहां राजनीतिक गलियों में हल्चल सुरू हो गई है तो वहीं जनता के मूड में हम जानेंगे कि अपकी बार किन मुद्दो को लेकर जनता ओट करेगी अगर हम विधायक की बात करें तो विधायक द्वारा छेत्र में क्या काम कराया गया है इसको लेकर भी ही हम जनता से बात करेंगे हमारे साथ जनता है और जनता के मूड के बारे में जानने के लिए इस समय हम मौझूद है जनता के बीच में तो कुछ है ऐसा खास नहीं है लेकिन क्या है महंगाई बहुत ज्यादा हो रही है अब मेरा प्रिंटिंग का काम है छोटा काम है रोज कागज पर पैसे बढ़ते हैं रोज पैट्रोल डीजल पैसे बढ़ेंगे यह दर कागज बढ़ जाएंगे हम आज 300 रुपए खरीद रहे फिर पता चलता है 360 रुपए अब क्या तो हम गहाग को चीज दें और क्या गहाग हम सलें वैसे तो गहाग ही नहीं इस मार्केट में इससे महंगाई चर्म सीमा पर चल लए है अब भरोसा कोई नहीं कहां जाकर रुखेगी है काम तो विजनौर विधान सबा में नाम मात्र किये गए है भाजपा विधायक दुवारा लेकिन चुनाओं में अब की बार महंगाई और बेरोजगारी का मुद्दा एहम रहेगा जो महंगाई से आम जनता की कमर तूटी हुई है हर रोज महंगाई दिन बर दिन बढ़ रह कि उससे और पडेश देश परदेश की सब्सक्राइब का मुद्दा अहम रहेगा आनेवाले चुनाओं में मैं वही कहूंगा कि वो ख़दानों को रद्धी समझ कर बेच डालेगा अरे वो चंदन को अगर बत्ती समझ कर बेच डालेगा हकुमत देदी हमने चाय बेचने वाले को वो भारत को चाय पत्ती समझ कर बेच डालेगा इसने बरबाद करने वाला प्रदान मंतरी साबित होगा नरिंदर मोदी जिसका नाम है दुनिया का सबसे बड़ा जूटा प्रदानमंतरी हिंदुस्तान का है ये जूट बोलने के लावा कुछ नहीं करते enorme today रोजगार चीनने का काम किया है इन्होंने तमाम पैक्टियों को 4000 पैक्टिय भी पीछे बंद होी है कहां जाएंगे यूवा ये डेकेती डालने का काम करेंगे ये अपरण करने का काम करेंगे आखिर उन्हें पेट बनना है आज किसान 11 महेंने से बोडर पे पड़ा हुआ है इनकी आगे नहीं कुल लाएं ये किसान के बारे में नहीं ये किसानों का मुल्क है ये किसान नहीं होगा तो अधो MINT का मुल्क नहीं होगा ये मुल्क बरबाद हो जाएगा ये 20 लाग का सूल पैनने वाला प्रदान मंतरी का काम इस पर दान मंतिरी ने किया है और ये रंगा बिल्ला की जोड़ी है ये तमाम चीज बेच रहे हैं आज हवाई एड़ों को बेच रहे हैं रेल वी अस्टेसलों को बेच रहे हैं ये सडकों को बेच रहे हैं ये किसान को बर्बाद करना चाहते हैं उसके धान को भी गिर ने एक भी मेडिकल नहीं बनाया पुरे हिंदुस्तान में आज इन्होंने कोई भी एक भी आई-ाई-टी नहीं बनाया कहां रोजगार लेंगे कहां पढ़ेंगे बच्चे ये सिर्फ हिंदू-मुसल्मान पाकिस्तान हिंदुस्तान की बात करना चाहते हैं एक शार के सहर के सा पाजपन और दे दिया था कहां एक हजार रुपए का सलंडर है कहां से तो अपने बाल को पेट भर है लकड़ी अच्छी थी बनमस्द चले जाते तो लकड़ी लाके खाना तो बनाके दे दे अब क्या इसा मोदी से कहां सका है मैं यह तो सुनने को तयान नहीं क्योंकि यह स अब किससे अपनी बात सुना में जाके हम तो मजदूर है भाजपस के मैं किस से कहां में जाके बनाकर रखें विदायक नहीं सुनता वोट लेना होगा तो हाथ जोड़ेगा बात में वह हमारी बात भी नहीं पूछ रही है किस से जाकर कर एमें डाल जो 50 रुपेक हुआ या लाम है कहां से क्या करें जो मतलब किसान का अनाजी नहीं बहुर यां तो कहां से देवेगा दोस्तर रुपए लीटर तेल हो गया तो क्या करें हम लोग ना हमारे बच्चे पढ़ पा रहें ना लिक पा रहें इसकूल वेब बंद पढ़े हैं पहले तो यह बच्टी अनलब लोग गेसी इतना मेंगा है तो हम कैसे अपनी रष्टि को चलाएंगे जो छोटी चोटी गरीब जनता है वह तो चलाने में शक्शम ही नहीं है क्योंकि हमने कि सुना गुमोदी जी ने पहले शिलेंडर पूरा कनेक्शन फ्री दिया था अब उन्होंने एक महीने दो तो कैसे अपना घर चला है तेल देख लिजिए सर्सों का तेल देख लिए अटा देख लिजिए जो सर्सों का तेल कभी 130 रुपे खिलो था अब चार जने आ जाए तो ऐसे लगता है ज़रा बड़ा मुश्किल काम हो गया है क्योंकि जब इतनी महंगाई है पैट्रोल देख लीजिए डीजल देख यह सरकार अपके बार आने वाली नहीं है क्या चीज सस्ती है सिर्फ एक आदमी सस्ता है उसको पुलिस से पिटवा दे अब उन्होंने गाड़ी खड़ी करती है फिर से इसमे डलने लगता अप यह सरकार को लिया है क्योंकि सिर्फ लम तेल लगता तेल नहीं लगएगा तो मतला साइके से चनाजाा पसंद करें ग मुद्शारे महंगाई के हैं बेरोजगारी के जो गरीब लोग नगी, परिशानीयों के हैं सारे यही मुद्शारे हैं और यूवा Spire वो तो बहुत ज्यादा परिशान हो चुकी है कोई उसे किसी बात से वो आत्महतिया कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, गरीब लोग सिलंडर नहीं भरवा पा रहे हैं, वो अपने चूले पर लोटिया हैं, गाड़ी नहीं चला पा रहे हैं, डीजल और पेटरॉल सारा इतना महंगा हो गया है, बहुत ज्यादा इस सरकार ने सब को बहुत परिशान कर दिया, यह तो गरीब बीन में कहना महा और जादे धकेल दिया, और मनलब भाजपसे इतने परिसान है, सलंडर है, हर चीज है, हर चीज पर मतलब इन्हों नहों कर दिया, मेरा लड़का मकेनिकल इंजीनियर है, आज घर पढ़ा है, इतना मैंने पैसा लगाया, गरीब आज भी हूँ, मैंने जमीन बेच के मैंने अपने लड़के को पढ़ाया, आज मैंने लड़का बेरोजगार पढ़ा है, तो ऐसे भाजपसे मैंने, क्या उम्मीद कर सके, हम तो कांग्रेस के साथ रहेंगे, और कांग्रेस को बोट देंगे, जनता के मूट की बात करें, तो जनता का साथ तौर से कहना कि महंगाई का मुद्दा, ऐसा मुद्दा अपकी बार बनके सामने आएगा, जो कहीं न कहीं जो है, ओट में ये मुद्दा सामिल रहेगा, इसको लेकर साथी विधायक के काम को लेकर कहीं न कहीं जनता असंतुर्ष दिखी है, जिसको लेकर जनता ओट करेगी, रोहित्र पाठी, ETV भारत, विजनावर